हेलो दोस्तों मैं आपका अपने इस यूटूब चैनल पे स्वागत करती हूँ आज हम बात करेंगे स्वास के लिए अंकुरित बीच के बारे में अंकुरित अनाज को स्वास के लिए बहुत अच्छा माना जाता है अंकुरित अनाज पोशक तत्तों से भरपूर होता है इसलिए healthy रहने के लिए अंकुरित अनाज का शेवन बहुत जरूरी है आपको अंकुरित अनाज के फायदों के बारे में भी पताऊना चाहिए यदि आप यह जान जाएंगे कि अंकुरित अनाज आपको कैसे फिट रखता है तो आप खुद बखुद अंकुरित अनाज का सेवन करेंगे यह जानना भी जरूरी है कि आखिर आपको अंकुरित अनाज की क्या फायदे हो सकते हैं आपके लिए यभी जानना जरूरी है कि क्या अंकुरित अनाज कैलोरी से भरपूर होता है या नहीं इतना ही नहीं आपको यभी पता होना चाहिए कि अंकुरित अनाज के लिए आप वज़न घटा सकते हैं या नहीं तो आईए जाने अंकुरित अनाज के फायदे क्या क्या हैं अंकुरित अनाज के फायदे पहला नाश्ता आम तोर पर अंकुरित अनाज नाश्ते के रूप में लिया आयाना चाहिए आपको नाश्ता हैवी करना चाहिए ऐसे में आप अंकुरित अनाज से नास्ता करेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा इतना ही नहीं आप यदि सोया बिन, काले चने, मुंग दाल, मोंट इत्यादी को अंकुरित करके खाएंगे तो इन खादे पदार्तों में मौजूद पोशक तत्तों की मात्रा दोगुनी हो जाएगी दूसरा पाचन तंत्र बनता है मजबूत अंकुरित अनाज खाने से आपकी पेड़ संबंदी समस्याय दूर हो जाती है फाइबर यूक्त रेशेदार अंकुरित अनाज खाने से आपका पाचन तंत्र मजबूत बनता है तीसरा पोशक तत्तों से भरपूर अंकुरित अनाज एंटी आक्सिडेंट और विटामिन A, B, C, E से भरपूर होता है इतना ही नहीं इसमें फास्फोरस, आइरन, कैलसियम, जींक और मैगनेशियम जैसी पोश्टिक तत्तों भी होते हैं अन्टी आक्सिडेंट से जहां व्यक्ति का इम्यून सिस्टम मजबूत होता है वहीं कैलसियम से हड्डियों में ताकत आती है आइरन रक्त में हीमोगलोविन की मात्रा बढ़ाने में सायग अन्य पोशक तत्त व्यक्ति को स्वस्थ और फिट रखने में कारगर है चौथा प्रोटेन युक्त अंकुरित अनाज में बहुत सारे प्रोटेन होते हैं जो कि शरीर को मजबूत रखने और बिमारियों से बचाने के लिए जरूरी है पांचवा कम कैलोरी युक्त अंकुरित अनाज में कैलोरी बहुत कम होती है जो कि मोटे लोगों के लिए बहुत फायदे मन्द है इतना ही नहीं जो लोग नहीं चाहते कि उनका वजन बढ़े उन्हें भी अंकुरित अनाज खाना चाहिए अंकुरित अनाज के अन्य फायदे भी हैं जैसे यह रक्त को साप करने में महतुपूड भून का निवाता है यह एक प्राकृतिक पॉस्टिक आहार है इसके कोई साइड अफेक्ट भी नहीं है यह वसायूत और व्यक्ति को मोटापे से बचाता है यह बहुत ही स्वादिष्ट फूड है इसे असानी से पचाय जा सकता है दालों इत्यादी को अंकुरित करने से इनकी पॉस्टिकता अधिक बढ़ आती है ब्यक्ति को चुस्त दुरूस और स्वस्ट रखने के लिए अंकुरित अनाज से बढ़िया कोई उपाय नहीं है यदि आपको भूक ना लगने की समस्या है तो अंकुरित अनाज खाकर इस समस्या को हल किया जा सकता है नवजात सिसु में मांसी सारी रिक दुर्बताओं को दूर किया जा सकता है यदि गर्बा उस्ता के दौरान महिला अंकुरित अनाज का सेवन करती है अंकुरित अनाज को स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें टमाटर, धन्या, खीरा, मीबू, काली मिर्च और नमक जैसी चीज़ों को मिलाय जा सकता है प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए और एक इन्फरमेटिव वीडियो को लेकर मैं फिर से वापस आऊंगी तब तक के लिए स्टे हेल्दी, आलवेज बी हैपी और टेक गूड केर अफ योरसेल्फ थैंक यू फॉर वाच्छिंग माई वीडियो